देखें आमने 2 इंच की राउंड रिंग लिया है, 4.5 इंच की आमने 1 राउंड रिंग लिया है, 7 इंच की आमने 2 राउंड रिंग लिया है, 8.5 इंच की आमने 1 राउंड रिंग लिया है, यलो कलर का कॉलर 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 का कॉल लिया है, ब्लिू कलर के बेल लिया है, रवाइटर लिया है, देखे मैंने राउंड रिंग लिया है 2017, इसका साइस है टू इंच अि देखे मैंने हने यलो कलर के देन काड लिया है, इस अभी कॉर्ड का हाइट हम या सेम रखेंगे और देखें हमने पिंक कलर का कॉर्ड ली आए इसको मैंने वन मीटर में कट की आए देखें या गाट बनाएंगे इसी तर हम आगे के गाट बनाएंगे देखें मैंने डिजाइन कम्प्लिट किया है देखें मैंने फाइग गाट बना के डिजाइन कम्प्लिट किया है देखें एस्टर कॉर्ड का हम या कट करेंगे देखें मैंने या शीक्स कॉर्ड ली आएं देखें या हम गाट बनाएंगे देखें बाजू के हमने या टू कॉर्ड ली आएं देखें या हमने टू कॉर्ड ली आएं इस कॉर्ड के ओपर हम या पाइपिंग करेंगे क्रेंगे देखे हमने यह फाइव टाइम पाइपिंग किया हैं देखे इसी तरह हम यहाँ भी पाइपिंग करेंगे देखे बीच वाले हमने यहाँ टू कर लिए इसमें हम बीर्स दाइपिंग करेंगे देखे हमने ब्ल्यू कलर का बेड्स लियाएं और देखे यहाँ गाट बनाएंगे देखे यहाँ भी हम काट बनाएंगे देखे यहाँ भी हम भी हमने देखे बनाएंगे देखे टू करेंगे देखे यहाँ अबनाएंगे देखे अटू करेंगे देखे मिल्ड़के देखे मैंने इसी तरो और टू डिजाइन कम्पलिट किया हैं देखे मैंने थ्री डिजाइन कम्पलिट किया हैं और देखे मैंने राउंड रिंग लिया है इसका साइज है 4.5 इंच और देखे रिंग के उपर मैं पाइपिंग करेंगे देखे एसी तरह सभी कोड़ से हम यहां पाइपिंग करेंगे देखे मैंने रिंके उपर सभी पाइपिंग कम्प्लिट किया है देखे देखे दोनों डिजाइन के बीच में यहां पाइपिंग करेंगे देखे मैंने यलो कलर का और एक कोड लिया है इसको मैंने 1.5 मीटर में कट किया है देखे यहां पाइपिंग करेंगे देखे हमने यह फोर कोड अटेज किया है और देखे इस कोड से इधर हम यहां पाइपिंग करेंगे और देखे इधर पाइपिंग करेंगे इसी तरह सभी कोड से हम यहां पाइपिंग करेंगे देखे मैंने रिंग के उपर सभी कोड अटेज किया है देखे मैंने 6 कोड अटेज किया है देखे इसी तरह यहां पाइपिंग करेंगे देखे मैंने 6 कोड लिया है इसका मैं गाट बनाएंगे देखे मैंने रिंग के उपर सभी कोड अटेज किया है देखे मैंने पहले बोला था यहां 5 कोड अटेज किया है तो मैंने यहां 6 कोड अटेज किया है देखे हमने यहां 2 कोड लिया इसमें हम बिट्स डालेंगे देखे मैंने रेड कलर का बिट्स लिया है देखे 2 बिट्स डालेंगे झाल झाल देखे मैंने सभी कॉर्ड में बिड्स टाल कर ये डिजाइन पूरा कम्प्लिट किया है देखे देखे मैंने राउंड रिंग लिया है इसका साइज है 7.5 इंच देखे रिंग के उपर हमें पाइपिंग करेंगे देखे इसी तरह में आगे का पाइपिंग करेंगे देखे हमने रिंग के उपर या सभी पाइपिंग कम्प्लिट किया है देखे जो उपर का डिजाइन है इसमें से हमने बीच वाल यार टू कॉर्ड लिये इसमें हम लाइट ग्रिंग कलर का बिड्स दालेंगे देखे हमने बीच लिया है और देखे हमने पिंक कलर का कॉर्ड लिया है और देखे हमने पिंक कलर का कॉर्ड लिया है इसका हमने वन मीटर में कट किया है देखे हमने और एक कॉर्ड लिया है लाइट ग्रिंग कलर का यह सभी कॉर्ड हमने एक सिक्स कॉर्ड लिया है देखे हमने लाइट ग्रिंग कलर का कॉर्ड लिया है इसकॉर्ड के उपर हम यह पाइपिंग करेंगे देखे हमने जो बाहर का कॉर्ड इसको अंदर रखेंगे और अंदर का कॉर्ड उसको बाहर रखेंगे और देखें पिंक अंदर का कॉर्ड इसकॉर्ड से ग्रिंग लाइट ग्रिंग कलर का कॉर्ड लिया है इसकॉर्ड के उपर हम यह पाइपिंग करेंगे फिर से अंदर से कि अ और देखें एक बार से पाइपिंग करेंगे और फिर से अंदर से पाइपिंग करेंगे हमने इसमें से पिंक कलर का कॉल लिया है इसमें बीड्स डालेंगे देखें हमने ब्ल्यू कलर का बीड्स लिया है देखें इसी तरह और एक डिजाइन बनाएंगे से अपल खालेंगे देखें लिया है इसमें लिया है देखे इसी तरह हमने यह भी त्री नोट बनाया है और देखे हमने पिंक कलर का कॉल लिया है इसके इसमें हम ब्लू कलर का बिट्स डालेंगे देखे हमने बीच वालिया टू कॉड लिये इसमें हम यलो कलर का बिट्स डालेंगे यहां गाट बनाएंगे देखे हमने बाजु के यहां वन कॉड छोड दिया था यहां भी आमने वन कॉड छोड दिया था और देखे हमने यहां टू कॉड लिये इसका हम यहां गाट बनाएंगे देखे मैंने सभी एश्ट्रो कॉड को कट किया है देखें कॉड को मिया स्टिक करेंगे इसी तरह हम सभी डिजाइन बनाएंगे देखे मैंने डिजाइन कम्प्लिट किया है देखे मैंने फोर डिजाइन कम्प्लिट किया है इसी तरह मैंने यहां भी फोर डिजाइन कम्प्लिट किया है देखें डिजाइन को मैं इसा उल्टा करेंगे रखेंगे और देखें ए जो कौड़े इस कौड़ के उपर हम इस कौड़ से पाइपिंग करेंगे देखे मैंने इसी तरह यहां सभी डिजाइन कंप्लिट किया है देखे दोनों डिजाइन के बीच में यहां जो यल्ल कलर के कौड़े इस कौड़ को हम यहां कट करेंगे देखे मैंने सभी कौड़ को कट किया है और देखे पीचे के तरफ स्टीक किया है देखे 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 मैंने राउंड रिंग लिया है इसका साइज है 7 इंच देखे इससी साइज का मैंने राउंड रिंग लिया है देखे रिंग के उपरम या पाइपिंग करें देखे रिंग के उपरम या पाइपिंग करेंगे देखे रिंग करेंगे देखे मैंने रिंग के उपर मैंने सबी पाइपिंग करेंग करेंगे देखे मैंने या पाइपिंग करेंग कर लिया है यह वहर्त साइज कί मीद लिया है देखे हमने लाइट ग्रिंग कलर का बीड्स लिया है बीड्स लिया है कॉर्ड में हम बीड्स दालेंगे देखे में हम बीड्स दाल कर देखे में हम बीड्स लिया है पुरा डाउन कंप्लीट किया है देखे इस तरह से देखे देखे मैंने राउंड रिंग लिया है इसका साइज है 8.5 इंच रिंग को हम ऐसा रखेंगे और देखे रिंग के उपर हम या पाइपिंग करेंगे देखे मैंने रिंग के उपर सभी पाइपिंग कंप्लीट किया है देखे इस कोड में हम रेड कलर का बीड्स डालेंगे देखे हमने रेड कलर का बीड्स लिया है देखे टू बीड्स डालेंगे और देखे हमने ब्लू कलर का बेल लिया है इसमें हम बेल डालेंगे और देखें कौड़का में याँ स्टीक करेंगे देखें इस कौड़का में याँ कट करेंगे और पीछे की तरफ स्टीक करेंगे इसी तरह इस कौड़के में हम बीट्स डालेंगे और बेल डालेंगे और देखें में याँ देखेंगे पूल देखेंगे अक्राइब टर देखेंगे अक्राइब देखेंगे देखे में आप बीड्स और बेल डाल कर देखे पूरा डिजाइन में आप कम्पलीट किया है देखे देखे इस रिंग के उपर हमें आपाइपिंग करेंगे देखे मैंने यलो कलर का कॉड ली आए इसको मैंने वन मीटर में कट किया है देखे रिंग के उपर हमें कॉड अटेज करेंगे कि और देखें पाइपिंग करेंगे देखें रिंग के उपर पाइपिंग करने के लिए मैंने वन मीटर को कॉल यूज किया है पिंग कलर का भी हमने वन मीटर को कॉल यूज किया है यलो कलर का भी हमने वन मीटर को कॉल यूज किया है यलो कलर का भी हमने वन मीटर को कॉल यूज किया है ग्रिंग कलर का भी हमने वन मीटर को कॉल यूज किया है झाल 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 झाल